भैया राधा स्वामी। भैया आपकी सेवा को देखकर इतना दिल प्रसन्न हो रहा है स्पेशल वीडियो आपके लिए बना रहे हैं। सैल्यूट है आपको। राम राम जी। दोस्तों हमारे गाँव फतेहपुर बेरी में राधा स्वामी सत्संग चल रहा है। और भाई जिसको हम कहते हैं ना सच्ची सेवा उसका जीता जागता एग्जाम्पल हम देख सकते हैं राधा स्वामी सत्संग वाले जो हमारे भाई हैं इनकी सच्ची नेक नियत से सेवा करना। आप देखिए इतनी तेज आज बारिश पड़ रही थी और कैसे ये सेवादार भाई बीच में खड़े होकर लोगों के और सेवा करे जा रहे हैं। लगभग एक डेढ़ घंटे से, एक डेढ़ घंटे से इतनी तेज बारिश हो रही है और आप देखिए इन्हें। भाई इन्हें आखिर मिलता क्या है? अपने घर बार को छोड़कर आ रहे हैं, अपने काम धंधों को छोड़कर आ रहे हैं और यहाँ पर आकर समय दे रहे हैं। श्रद्धा है भाई, इसको बोलते हैं सच्ची श्रद्धा, जो कि परमात्मा के लिए है। जब भी हमारे यहाँ पर राधा स्वामी का सत्संग चलता है दोस्तों, जितने भी आप रोड देखेंगे सभी रोडों पर जितनी भी धूल मट्टी है, गंदगी है, सबको उठाते हैं ये आकर। और यहाँ पर लेडीजें, बच्चे सब सब सेवा करते हैं। आपको धूल देखने को नहीं मिलेगी। जितने भी रोड पर बड़े बड़े खड्डे हुए होते हैं उनको खुद आकर ये भरते हैं। और जैसे तीन दिन का चलता है सत्संग, साल में दो से तीन बार होता है, तो आप विश्वास मानेंगे हमें रोड पर एक भी गड्ढा देखने को नहीं मिलता भाई। और इसमें एक सबसे बड़ी जो मुझे मेरे दिल को छू गई वो बात यह है, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं है, चाहे कोई करोड़पति हो, लखपति हो या बिल्कुल लेबर मजदूर, गरीब से गरीब आदमी हो, वो सब एक जगह जाकर लंगर खाते हैं, बैठते हैं। और भाई अगर किसी को कोई दिक्कत परेशानी होती है तो आराम से प्यार से उसका सॉल्यूशन पर बात करते हैं। अब आ जाते हैं हम दूसरे पॉइंट पर जिसने मुझे सबसे ज्यादा इंप्रेस किया है भाई, वो है यहाँ के जो सेवा वाले भाई है हमारे, ये सबसे प्रेम पूर्वक बात करते हैं। आप देखिए कैसे रोड क्रॉस करवा रहे हैं, लोगों को कैसे एक डिसिप्लिन में सिखा रहे हैं कि आपको साइड से चलना चाहिए। अगर आप रोड से चलेंगे तो आपको और आपके बच्चों को चोट लग सकती है। भाई किसी के साथ भी कोई अनहोनी भगवान ना करे हो जाए एक परसेंट, तो इनकी एम्बुलेंस इमरजेंसी केसेस के लिए तैयार रहती है। दोस्तों ऐसे बहुत से सत्संग चलते हैं, मगर इतनी ज्यादा फैसिलिटीज, इतना ज्यादा ध्यान सभी सत्संग में नहीं चलता। मैंने आज तक कभी ना तो आप कभी ये मत सोचना कि मैं खुद मतलब ज्ञान ले रखा है मैंने, मगर मैं दिल से मेरी जो मन में रिस्पेक्ट थी ना राधा स्वामी वालों के लिए, वो आज सौ गुना ज्यादा बढ़ गई है भाई। यार इतने दिल से कौन करता है, अपने घर को छोड़कर आते हैं, अपने बच्चों को छोड़कर आते हैं, अपने काम को छोड़कर आते हैं और तीन दिन का सत्संग चलता है। और आप मानेंगे कि तीन दिन से पहले ये शुरुआत कर देते हैं सफ़ाई करने की। और एक यहाँ की सबसे खूबसूरत, सबसे प्यारी बात यह है, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं, कोई लाइन वाइन नहीं। ये नहीं कि भाई तुम करोड़पति हो, तुम वीआईपी हो तो तुम जल्दी पहुंचोगे और तुम गरीब हो तो तुम लाइन में खड़े रहोगे, ऐसा नहीं है भाई। सब एक ही साथ लाइन में लगते रहते हैं और भाई सबको प्यार से एक एक करके लंगर भी मिलता है। किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होता भाई, कोई यहाँ पर वीआईपी और नॉर्मल वाला कुछ ऐसा चक्कर नहीं है। आपको सिर्फ सच्ची श्रद्धा और सच्ची और अच्छी बातें सीखने को मिलेंगी। दोस्तों, हम आजकल देख रहे हैं कि नए नए नौजवान युवा शादी होने के बाद बदल जाते हैं, अपने माँ बाप से दूर हो जाते हैं। यहाँ पर सत्संग में ऐसी ऐसी बातें सिखाई जाती है कि सबसे पहला भगवान जो है वो हमारे माता पिता है, जिनकी वजह से आज हम हैं। तो भाई ऐसी अच्छी अच्छी बातें जिनसे सच में हमारा जीवन बदल सकता है, वो यहाँ पर आपको सुनने को और देखने को मिलेंगी। दोस्तों, मैं आपसे सिर्फ एक ही बात कहना चाहूँगा कि आप एक बार तो मेरे कहने से यहाँ पर आकर देखिए और हर बार और बार बार आप आएंगे अपनी मर्जी से, क्योंकि यहाँ पर आपको आने के बाद इतनी ज़्यादा पॉजिटिव वाइब्स आएंगी भाई, आपको इतना अच्छा महसूस होगा कि मैं आपको शब्दों में बयान नहीं कर सकता। आप आइए, महसूस करिए और अपने परिवार के साथ मैं तो कहता हूँ थोड़ा सा अपना कीमती समय निकाल कर एक बार तो ज़रूर आइए और दिल से बोलिए राधा स्वामी।